नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube platform MD Classes पर। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि आज GROUP D का जो पेपर हुआ, आज दोस्तों 17 अगस्त है और आज जो GROUP D का पहला पेपर हुआ पहले ही शिफ्ट का, उसमें NOBEL PRIZE से रिलेटेड पेपर पे क्वेश्चन पूछा गया। तो आइए जरा एक नजर डाल लेते हैं कि NOBEL PRIZE से रिलेटेड क्या कुछ जानकारियाँ बेसिक हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जहाँ से पेपर में क्वेश्चन आया है और आगे भी आते रहने की पूरी संभावना है। तो बिल्कुल बिना विलंब के आपको सबसे पहले ये जान लेना चाहिए कि ये जो नोबेल पुरस्कार है, आप सभी जानते हैं कि नोबेल पुरस्कार में ये जो नोबेल शब्द का इस्तेमाल यहाँ पर होता है, तो ये दरअसल में अल्फ्रेड नोबेल जो व्यक्ति थे, भाई बेहतरीन साइंटिस्ट थे, उनके नाम पर यह अल्फ्रेड शब्द आता है। और इस प्रकार से अगर आप देखेंगे तो अल्फ्रेड नोबेल की याद में ये नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। तो अगर कभी पूछ ले कि किसकी याद में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, तो अल्फ्रेड नोबेल की याद में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। और ये अल्फ्रेड नोबेल किसके खोज करता थे दोस्तों? तो डायनामाइट के खोज करता थे। किसके थे? डायनामाइट के खोज करता थे। तो एक तो ये आपको याद रखना है। अब दोस्तों अगली चीज याद करिएगा कि अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर ही हमारे देश में एक पार्क हुआ करता था जिसका नाम था अल्फ्रेड पार्क। जी हां दोस्तों, अल्फ्रेड पार्क, हालाँकि उसका नाम बदलकर चंद्रशेखर आजाद पार्क कर दिया गया है, जो कि प्रयागराज में स्थित है। यह वही अल्फ्रेड पार्क है दोस्तों जहाँ पर चंद्रशेखर आजाद शहीद हुए थे। इसी वजह से चंद्रशेखर आजाद के नाम पर इसका नाम चंद्रशेखर पार्क पड़ा। फिलहाल अल्फ्रेड नोबेल की याद में नोबेल पुरस्कार कुल मिलाकर आप देख सकते हैं कि छह क्षेत्रों में दिए जाते हैं। भौतिकी के क्षेत्र में अर्थात फिजिक्स के क्षेत्र में, चिकित्सा अर्थात मेडिसिन के क्षेत्र में, रसायन अर्थात केमिस्ट्री के क्षेत्र में, साहित्य अर्थात लिटरेचर के क्षेत्र में, अर्थशास्त्र अर्थात इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में और शांति अर्थात पीस के क्षेत्र में। तो कुल मिलाकर ये छह क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। जो पहला नोबेल पुरस्कार था दोस्तों वो किस वर्ष दिया गया था? तो वर्ष 1901 में पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो यह भी आपसे पूछा जाएगा। और एक बात दोस्तों कि अगर आपसे कभी अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार की बात करें, जैसे नोबेल पुरस्कार दिए जाने की शुरुआत तो वर्ष 1901 में हुई, लेकिन जो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार है इसको देने का निर्णय 1967 में पहली बार लिया गया और 1969 में पहली बार अर्थशास्त्र का भी नोबेल पुरस्कार दिया गया। दोस्तों यह भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार पहली बार कब दिया गया था? तो भैया 1969 में। और आप जानते हैं कि 1969 में ही इसरो की भी स्थापना हुई थी और 1969 में ही भारत में 14 बड़े बैंकों का इंदिरा गांधी ने एक झटके में नेशनलाइजेशन कर दिया था, उसका राष्ट्रीयकरण कर दिया था। जी हां दोस्तों, तो यह आपको याद रखना है। अब एक चीज और जरूरी याद रखनी है कि ये जो नोबेल पुरस्कार है ये कहां दिए जाते हैं? तो नोबेल पुरस्कार दोस्तों दिए जाते हैं स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में। ठीक है भैया, स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। अब यहां जरूरी बात क्या है? जरूरी बात यह भी है कि जो शांति का नोबेल पुरस्कार है वो यहां नहीं दिया जाता।
शांति का जो नोबेल पुरस्कार है वो ओस्लो में दिया जाता है दोस्तों, जो कि कहाँ की राजधानी है मित्रों? नॉर्वे की राजधानी है। तो इस बात को भी याद रखना होगा कि जो नोबेल पुरस्कार है वो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में दिए जाते हैं, जबकि शांति का जो नोबेल पुरस्कार है वो नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है। अब देखिएगा कि ये जो स्टॉकहोम है दोस्तों, यहाँ पर एक संस्थान है जिसका नाम है सिपरी, और आप जानते हैं इसका फुल फॉर्म क्या होता है भैया? तो Stockholm International Peace Research Institute, जो कि हथियार निर्यातक, आयातक और इससे जुड़ी हुई जो विभिन्न चीजें हैं, ठीक है, उनसे रिलेटेड डाटाज जारी करता है। ठीक है, तो ये जानकारी आपको याद रखनी है। अब देखिए जो है दोस्तों कि यहां पर आप देख सकते हैं कि हम आपके लिए एक बेहतरीन ट्रिक भी लेकर आए हैं, जिसके माध्यम से आपको यह पता चलेगा कि भैया नोबेल पुरस्कार पाने वाले भारतीय कौन है। तो यह आपको याद होना चाहिए कि भारतीय कौन कौन से हैं जिन्होंने अभी तक नोबेल पुरस्कार जीता है। तो ये पूरी लिस्ट आपके सामने है भाई, रविन्द्रनाथ टैगोर से लेकर अभिजीत बनर्जी तक, वर्ष 1913 से लेकर 2019 तक दोस्तों। तो ये पूरी लिस्ट आपके सामने है। हालांकि इसको याद करने की ये ट्रिक काफी फेमस है, मैंने ये ट्रिक नहीं बनाई है लेकिन आपके लिए भी लेकर आया हूं, तो आप इस ट्रिक को याद कर सकते हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से कि रवि सर हमारे सुबह आम ना बिके। तो इसी ट्रिक को फॉलो कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई ट्रिक कहीं से ऑलरेडी फिट है, है ना, मार्केट में है और सब लोग जानते हैं और वो ट्रिक इजी है, तो हमें नया ट्रिक बनाने की क्या ही जरूरत है। अल्टीमेटली हमारा टारगेट है कि आपका सिलेक्शन होना चाहिए, तो हम वही सेम ट्रिक उठा लाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो रवि से हो जाएगा रविन्द्रनाथ टैगोर, आप जानते हैं गीतांजलि के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला वर्ष 1913 में। तो ये देखिए सर सीवी रमन, यही क्वेश्चन पूछा था आज के पेपर में फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है भैया। तो वर्ष 1930 में इन्हें रमन प्रभाव के लिए फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार मिला। इसके बाद हरगोविंद खुराना जी हैं, मदर टेरेसा हैं, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर हैं, ठीक है। आम से हो जाएगा अमर्त्य सेन, ना से हो जाएगा नायपाल, है ना, और बी से इधर हो जाएगा वेंकट रमन और क से हो जाएगा कैलाश सत्यार्थी। एक व्यक्ति इस ट्रिक में फिट नहीं है और वो व्यक्ति कौन है भैया? तो वो है आपके अभिजीत बनर्जी, जिन्हें इकोनॉमी का नोबेल पुरस्कार मिला था। अच्छा याद रखिएगा इसमें जो अमर्त्य सेन है इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन एक्स्ट्रा भी पूछ लेते हैं। क्या, जैसे कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि भैया इनको किसके लिए नोबेल पुरस्कार मिला था, तो याद रखिएगा दोस्तों कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। अच्छा तो ये तो चलिए ठीक है, जानकारी हो गई कि भैया अमर्त्य सेन ने कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार जीता था वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में। इसके अलावा अमर्त्य सेन आप जानते हैं कि महबूब उल हक जो कि पाकिस्तानी अर्थशास्त्री थे, उनके साथ मिलकर इन्होंने वर्ष 1990 में डेवलप किया था क्या, हाँ भाई, H D I human development index, जिसको मानव विकास सूचकांक भी कहते हैं, जिसको यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया जाता है दोस्तों। तो खैर, तो ये जानकारियां तो आपके लिए ठीक है कि चलिए ये बेसिक जानकारियां हो गई, जिसमें आपने देख लिया कि भैया नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिया जाता है, किन क्षेत्रों में दिया जाता है, पहली बार कब दिया गया था, इकोनॉमिक्स के फील्ड में पहली बार कब दिया गया था।
ठीक है, कहां पर दिया जाता है यह भी आपने देख लिया, कौन कौन से भारतीय हैं जिन्होंने यह पुरस्कार जीता है। अब एक चीज का और ध्यान रखिएगा कि भाई देखो, अब आप चूंकि रेलवे का पेपर देने जा रहे हो तो आपको 2021 में किसे किसे नोबेल पुरस्कार मिला, 2022 में किसे किसे नोबेल पुरस्कार मिला, उसको भी कोशिश करिए याद करने, क्योंकि वहां से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और देखिए टीसीएस पेपर करा रही है, रेलवे के पुराने जो ट्रेंड रहे हैं वो ये कहते हैं कि अगर आप होने वाले एग्जाम की एनालिसिस करके जाते हैं और उस पर आधारित अन्य और क्वेश्चन एक्सपेक्टेड सोच कर जाते हैं कि हाँ इससे संबंधित ये क्वेश्चन आ सकता है, तो आपके है ना भाई एग्जाम में आएगा। जैसे पिछली बार एनटीपीसी में क्या हुआ कि हमने देखा कि जैसे एक एग्जांपल लेते हैं तो human development index, human development index ले लीजिए एग्जांपल, या कालिदास एग्जांपल ले लीजिए, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन लगातार रिपीट हुए। किसी शिफ्ट में कालिदास की कोई बुक तो किसी में कोई बुक पूछा गया, किसी में कहा गया कि भैया बुक बताओ केवल, तो किसी में कहा गया कि फलाना बुक किसके बारे में है, ठीक है। या तो फिर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स से किसी में पूछा गया कि भाई आ, भाई जीवन प्रत्याशा सबसे ज्यादा किसकी है, तो किसी में पूछा गया कि भारत को किसमें रखा गया है, तो किसी में अलग तो किसी में अलग। तो कहने का मतलब यह है कि ये जो है ट्रेंड रहेगा। तो इसका मतलब कि अगर आज नोबेल पुरस्कार से क्वेश्चन पूछे गए हैं तो आगे भी पूछे जाएंगे। तो 2021 और 2022 का जो करंट का नोबेल पुरस्कार विजेता है उनको भी याद करने का प्रयास करिए। हालांकि बहुत है ना, मैं समझ सकता हूं कि भाई इतना आसान नहीं है कि आप याद कर पाए कि 2021 और 22 में जिन लोगों ने नोबेल पुरस्कार जीते, क्योंकि उनके नाम बड़े खतरनाक होते हैं। बट ट्राई टू है ना, ट्राई टू लर्न दोस्तों, कोशिश करिए। अगर उनके कोई भी नाम, कोई भी शब्द टूटे फूटे शब्दों में भी अगर याद रहेगा तो भी काम चल जाएगा। आपके पास current AFFAIRS की कोई ना कोई बुक जरूर होगी और उसमें नोबेल पुरस्कार जरूर दिया होगा, एक बार नजर डाल के ही पेपर में जाइएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसी प्रकार से बहुत सारे जो भी तथ्य, जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते रहेंगे उनसे रिलेटेड वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। देखते रहिए फटाफट, एकदम आपका टाइम बेकार ना हो। लाइक वाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले सेशन में। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.